हेलो एवरीवन, आज है हमारा ये youth competition times का चौवन पेपर सेट्स में से ये दस ग्यारहवा paper set. यह है शिक्षण एवं शोध अभियोगिता का प्रथम paper set. सभी सब्जेक्ट का ये पेपर सेट्स होते हैं, उन्हीं में से यह है नौ अक्टूबर 2020 का शिफ्ट वन का paper set. Paper set में आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार बता दूं कि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी वीडियो क्वालिटी ख़राब हो जाती है, तो उसे आप लोग सही कर लेना, देख लेना कैसे करना है कैसे नहीं करना। तो यहाँ पर डाटा इंटरप्रिटेशन के शुरू में ही पांच क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इनको मैं स्किप करती हूँ और करते हैं क्वेश्चन शुरू क्वेश्चन नंबर सिक्स से। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है यहाँ पर, कक्षा का मुक्त मुक्त वातावरण जहाँ अध्यापक एवं छात्र आपस में सहभागी होते हैं और एक दूसरे का ध्यान रखते हैं, ऐसे वातावरण में कौन सा शिक्षण स्तर होगा? तो इसका आंसर है विमर्शी स्तर, रिफ्लेक्टिव लेवल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित प्रकार के अधिगम के लिए सही पदानुक्रम क्या होगा? तो इसका आंसर है option number A. Option number A दिया है गेने के अकॉर्डिंग जो अधिगम का पदानुक्रम है, सही क्रम है वो दिया है। तो ऑप्शन नंबर ए के अकॉर्डिंग है बी, ए, सी और बी, ए, सी, ई और डी। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग हम देख लेते हैं। बी है ऑप्शन संकेत अधिगम, ए आएगा विभेदीकरण अधिगम, फिर है अवधारणा अधिगम, ई है नियम अधिगम और ऑप्शन नंबर डी है समस्या निदान अधिगम। ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो गेने ने सीक्वेंस दिया है उसके अकॉर्डिंग है संकेत अधिगम, एस आर अधिगम, श्रृंखला अधिगम, मौखिक सहयोगी अधिगम, विभेदीकरण अधिगम, अवधारणा अधिगम, नियम अधिगम अधिगम और समस्या समाधान अधिगम। ठीक है, तो ये सीक्वेंस याद कर लेंगे तो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आते ही हैं ये। नेक्स्ट है सामान्यीकरण योग्यता के लिए संभवता संभावना की खोज पर केंद्रीय होने के साथ निम्नलिखित में से कौन सा शोध का प्रकार मुख्यतः सैद्धांतिक प्रगति के प्रयोग पर पर लक्षित होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुप्रयुक्त शोध। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, महाविद्यालय स्तर की शिक्षा में आत्मगत सुस्थिति निश्चित करने की दृष्टि से छात्रों को अभिप्रेरित एवं प्रोत्साहित करने में प्रभाविता लाने के लिए अध्यापक में अध्यापक में निम्नलिखित में से कौन सा बौद्धिक गुण संपोषित करने की आवश्यकता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भावनात्मक बुद्धि संबंधी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, ये है कथन एक और कथन दो। कथन एक और कथन दो में देख लेते हैं। अनुदेशात्मक लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सेवा में प्रयोग की गई तकनीकों का नेटवर्क जो है अनुदेशात्मक तकनीक है, जो कि पूरी तरह से सही है।
फिर है कथन दो, यदि व्यक्तित्व विकास शिक्षा का लक्ष्य है तो कंप्यूटर एडेड शिक्षक शिक्षण अध्यापक को प्रतिस्थापित कर सकता है, तो ऐसा नहीं है, ये गलत है, क्योंकि कंप्यूटर को चलाने के लिए भी विशेषज्ञ की आवश्यकता होती है और उसमें निर्देशित जो डाटा फिक्स किया जाता है तो वो व्यक्तियों द्वारा ही किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, त्रिभुजन उपागम का प्रयोग करने वाली शोध परियोजना में निम्नलिखित में से कौन सा अभिभावकीय भागीदारी अभिवृत्ति तथा समस्याओं के अध्ययन पर जांच का भाग बन सकता है? तो इसका आंसर होगा option number D. Option number D के अकॉर्डिंग ए साक्षात्कार, बी प्रेक्षण मतलब कि ऑब्जर्वेशन, और ई केवल जो कि है केंद्रित समूह चर्चा। साक्षात्कार, ऑब्जर्वेशन और केंद्रित समूह चर्चा, फोकस्ड ग्रुप डिस्कशन। नेक्स्ट है तीन के बारे में बताया ना, त्रिभुजन, जिसमें interview, observation and focus group discussion. Next आएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ये है इस तरह के क्वेश्चन आ, आ रहे हैं बार बार ही। निम्नलिखित में से कौन सी शोध विधि, मतलब शोध विधियों के बारे में पूछा जा रहा है, उनकी डेफिनेशंस दे देकर उन्हें अच्छे से समझा कर शोध विधियों के बारे में पूछा गया है। कौन सी शोध विधि में स्वतंत्र चरों को आश्रित चरों पर उसके उसके प्रभाव को देखने एवं मापने के लिए व्यवहार में लाया जाता है? तो इसका आंसर होगा एक्सपेरिमेंटल मेथड, मतलब कि प्रायोगिक विधि। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये निम्नलिखित में से किस में शोध नैतिकता के उल्लंघन के पर्याप्त अवसर हैं? निम्नलिखित में से किस में शोध नैतिकता के उल्लंघन के पर्याप्त अवसर हैं? तो इसके अकॉर्डिंग है ऑप्शन नंबर सी आंकड़ों की व्याख्या, ऑप्शन नंबर डी दूसरों द्वारा बनाए गए शोध साधनों का प्रयोग करना, और ऑप्शन नंबर ई ई तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हैं इनमें है ही नहीं, तो कहाँ से लाएंगे? यहाँ है ऑप्शन नंबर सी के अकॉर्डिंग आंकड़ों की व्याख्या, शोध परिणामों की जानकारी तथा शोध परिणामों की जानकारी तथा दूसरे द्वारा निर्मित शोध उपकरणों के प्रयोग के समय शोध नैतिकता के उल्लंघन में पर्याप्त अवसर होते हैं। शोधकर्ता को इन गतिविधियों के दौरान शोध नैतिकता बनाए रखने के लिए खास ध्यान रखने की कोशिश करनी चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन है स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू, ये कहते हैं।
शोध परिकल्पना एक अनुमानित कथन है जो अध्ययन की समस्या के निदान की दिशा में चरों के बीच संबंधों को अभिधारित करता है। सही है। कथन दो क्या कहता है? गैर संभवता प्रतिदर्श प्रतिचयन प्रक्रिया जनसंख्या प्राचल के लिए सर्वोत्तम आकलन है। तो ये गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कक्षा में शिक्षण व्यवहार के नीचे नीचे दिए गए गुणों के अनुसार किसको रचनात्मक मूल्यांकन के भाग के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा? कक्षा में शिक्षण व्यवहार के नीचे दिए गए गुणों, मतलब कि यहाँ जो दिए हैं गुण के अकॉर्डिंग किसको रचनात्मक मूल्यांकन के भाग के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा? तो इसका आंसर होगा option number B. Option number B के अकॉर्डिंग ए, ए है छात्रों में स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए अध्यापक प्रश्न पूछेगा। बी, बी में है छात्रों द्वारा प्रदत्त की गई विशेषताओं के स्तर को अध्यापक विनिर्दिष्ट करेगा। और ऑप्शन नंबर डी, प्रस्तुतिकरण के समय अध्यापक छात्रों को अनुबंध अनुबोध करवाता है तथा जांच करता है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, श्रोताओं द्वारा अवश्रवण इसकी ओर ले जाता है। किसकी ओर? ऑप्शन नंबर सी, अयथार्थ अनुमति की ओर। अयथार्थ अनुमति की ओर, इनएक्यूरेट इन्फ्रेंस। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से मिलाना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अरस्तु वक्ता केंद्रित संचार है, शैनन वीवर ऊपर से नीचे रेखीय संचार, विवलर स्क्राम यह वृत्तीय संचार और डेविड बर्लो यह एस एम सी आर प्रेषक संदेश चैनल प्राप्तकर्ता प्रारूप। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, शैक्षणिक प्र, प्रसारण चैनलों को चुनने वाले निम्नलिखित देशों के कालानुक्रम को चिन्हित कीजिए। इसके अकॉर्डिंग होगा United State, Great Britain, Canada, Australia और भारत। और भारत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू। स्टेटमेंट वन कहती है अवा अवाचिक संकेतों का मुक्त एवं असीमित प्रयोग कक्षा में शिक्षण के संप्रेषणात्मक पहलुओं को बढ़ाता है। ये गलत है। <clears throat> असीमित नहीं, सीमित होना चाहिए, जितने की जरूरत हो उतना होना चाहिए, असीमित नहीं। कथन दो है अध्यापक का आकर्षण व्यक्तित्व व्यक्तित्व कक्षा के वातावरण को जीवंत बना देता है। तो इसका आंसर होगा कि ये सही है। ठीक है, बिल्कुल अध्यापक का आकर्षण व्यक्तित्व, आकर्षण व्यक्तित्व कक्षा के वातावरण को बिल्कुल सही बात है, जीवंत बना देता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है, कक्षा में प्रभावी संप्रेषण के यह परिणाम है। कक्षा में प्रभावी संप्रेषण के कौन से परिणाम है देख लेता हूँ। ऑप्शन नंबर डी है, इसके अकॉर्डिंग अधिगम संतु-, संतुष्टि अनुसरण के रूप में, फिर है लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए छात्रों को सक्षम बनाना और सकारात्मक अधिगम प्रतिफल प्राप्त करना। ठीक है, अधिगम संतुष्टि अनुसरण के रूप में लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए छात्रों को सक्षम बनाना और सकारात्मक अधिगम प्रतिफल। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, एक बटा बारह का कौन सा भाग तीन बटे आठ है? तो इसका आंसर होगा नौ बटे दो, नाइन अपॉन टू। नेक्स्ट है question number twenty two, Rajiv, Sanjeev और विजय ने एक दौड़ प्रतियोगिता में भाग लिया। ये भी आपका कॉपी पेंसिल का है, मैं बस क्वेश्चन पढ़ दे रही हूँ। भाग लिया जिसकी कुल दूरी 1500 मीटर थी। राजीव ने संजीव को 30 मीटर से पीछे छोड़ा जबकि विजय को 100 मीटर से पीछे छोड़ा। कुल दूरी की प्रतियोगिता में संजीव विजय को कितनी दूरी से पीछे छोड़ता यदि यदि दोनों ने पहले जैसी दौड़ की होती? ठीक है, तो नेक्स्ट है कथन एक और कथन दो। ये है कथन एक, यदि आप किसी यदि आप किसी समकोण त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई जानते हैं तो तीसरी भुजा की लंबाई नहीं निकाली जा सकती। तो ये स्टेटमेंट सही है। यदि आप, सॉरी, सही नहीं है। यदि आप किसी समकोण त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई जानते हैं तो तीसरी भुजा की लंबाई नहीं निकाली जा सकती। तो ये कथन असत्य है, गलत है। कथन दो है, किसी त्रिभुज के अंत कोणों का योग योग 180 डिग्री होता है। ये क्वेश्चन पहले भी आया है, तो ये सही है। एक त्रिभुज की तीन भुजाएँ तीन कोण और तीन किनारे होते हैं, बिल्कुल सेम क्वेश्चन यही आया था, होते हैं और तीनों अंतः कोणों का योग 180 होता है। किसी त्रिभुज के दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होता है। एक समकोण त्रिभुज की जब दो भुजाएँ ज्ञात हों तो तीसरी भुजा की लंबाई पाइथागोरस नियम द्वारा ज्ञात की जा सकती है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24। 24 कहता है चिन्हों का आपस में, आरती शुरू हो गई, चिन्हों का आपस में स्थान परिवर्तन करने से करने से दिया गया समीकरण सही हो जाता है। इसके अंतर्गत चार विकल्पों में ऐसा विनिर्दिष्ट है कि समीकरण में चिन्हों का जैसे ही अंत, अंत है परिवर्तन किया जाएगा समीकरण सही हो जाएगा। ये भी आपके कॉपी पेंसिल के क्वेश्चन है, कर लेना, इसके according option number B right है।
नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव निम्नलिखित श्रेणी में विभाजित या अंक को चुने तो इसका according option number C A fifty होगा। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स मोटा कृष्ण दत्ता दत्ता दो दिन में खाता है, मोटा कृष्ण दत्ता दो दिन में खाता है आ, दो दिन में खाता है अथवा रात में मोटा कृष्ण दत्ता दिन में नहीं खाता, अतः मोटा कृष्ण दत्ता रात्रि में खाता है। तो <clears throat> ये क्या है? उपरोक्त उदाहरण किस प्रकार का निकर्ष है? तो अकॉर्डिंग टू दिस ये है निहितार्थ अर्थात्पत्ति, इम्प्लीकेशन अर्थात्पत्ति। ठीक है, अर्थात्पत्ति क्या है? अर्थात्पत्ति प्रमाण के माध्यम से हम दो तथ्यों के बीच विरोधाभास के परिणाम परिणाम स्वरूप एक तथ्य की खोज करते हैं। यह मोटे कृष्णदत्त के दिन में खाने के आधार पर रात को खाने के तथ्य को सिद्ध किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ए और दो बी फुटबॉल, क्रिकेट तथा हॉकी खेलते हैं। बी और सी हॉकी और बैडमिंटन खेलते हैं। सी और डी बैडमिंटन और टेनिस खेलते हैं। डी और ए फुटबॉल, क्रिकेट तथा टेनिस खेलते हैं। निम्नलिखित में से सही उत्तर को चुनिए। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बी के अकॉर्डिंग एक, चार और पाँच। एक है क्रिकेट नहीं खेलता है, चार है ए, बी और डी फुटबॉल तथा क्रिकेट खेलते हैं और पाँच है बी के अतिरिक्त सभी टेनिस खेलते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? तो यहाँ पर है U O I question mark, question mark की जगह पर क्या आएगा ये पूछा है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा ई ए। इजी है, वर्णमाला के स्वर पूछे गए हैं, vowels A E I O U, तो इसमें से जो नहीं है वो आ जाएगा। नेक्स्ट है यदि बीते हुए कल से पहले का दिन शुक्रवार था तो आने वाले कल के बाद का दिन कौन सा होगा? यदि बीते हुए कल के पहले का दिन शुक्रवार था तो आने वाले कल के बाद का दिन कौन सा होगा? तो आंसर है शुक्रवार होगा। नेक्स्ट है, सॉरी, यदि बीते हुए कल से पहले का दिन शुक्रवार था तो आज का दिन रविवार होगा, अतः आने वाले कल के बाद का दिन जो है वो मंगलवार होगा, इसलिए आने वाले कल के बाद का तीसरा दिन शुक्रवार होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से मिलाना है। यह है छिपकली सरीसृप, तो इस इसका कॉम्बिनेशन होगा गरुड़ पक्षी। टेनिस कोर्ट स्केटिंग रिंग, सांड गाय जादूगर जादूगरनी, वनस्पति विज्ञान पौधा और हेमाटोलॉजी रक्त। नेक्स्ट है कंप्यूटर में डीवीडी रोम है। तो डीवीडी रोम क्या है कंप्यूटर में, ये पूछा है। कंप्यूटर में डीवीडी रोम एक ऑप्टिकल स्टोरेज मीडिया है जिसे केवल एक ही बार में लिखा जा सकता है। ऑप्टिकल स्टोरेज मीडिया है जिसे एक ही बार में लिखा जा सकता है। Option number C. नेक्स्ट है question number twenty two, computer memory के संबंध में निम्नलिखित अभिकथनों में से कौन सा सही है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। सी के अकॉर्डिंग ए है कैच मेमोरी वैलेटाइल मेमोरी है और डी है वैलेटाइल मेमोरी है। ठीक है, कैच मेमोरी वैलेटाइल मेमोरी है और रैम वैलेटाइल मेमोरी है। नेक्स्ट है question number thirty three, question number thirty three, recycle bin Windows OS में एक ऐसा क्षेत्र है जहां किससे हटाई गई फाइलें रहती हैं? किससे हटाई गई फाइलें रहती हैं? ऑप्शन नंबर ए, एक अकॉर्डिंग हार्ड, हार्ड डिस्क से, हार्ड डिस्क से। रिसाइकल बिन विंडोज ओएस में एक ऐसा क्षेत्र है जहां हार्ड डिस्क से हटाई गई फाइलें रहती हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, बढ़ते हुए मेमोरी एक्सेस टाइम्स कम से अधिक की ओर के आधार पर निम्नलिखित कंप्यूटर मेमोरी के सही क्रम की पहचान करें। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बी के according registered, cache memory, main memory और option number C secondary memory होंगे। Registered, cache memory, main memory और सेकेंडरी मेमोरी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, यह है कथन एक, दस किलोमीटर सॉरी दस किसी तीन अंकों वाले दशमलव संख्या को स्टोर करने के लिए अपेक्षित बिट्स की न्यूनतम संख्या दस है। तो ये ऑप्शन सही है। फिर क्या कहते हैं, किसी डिजिटल कंप्यूटर में डेटा को बिट्स बाइट्स के रूप में स्टोर किया जाता है जहां एक पेटाबाइट 250 बिट्स के बराबर है। तो ये गलत है। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स, भारत के पास विशाल थीसिस, भारत के पास विशाल, विशाल थोरीज, थोरियम भंडार है जो आणविक ऊर्जा का सक्षम ऊर्जा स्रोत है। यह थोरियम भंडार मुख्यतः कहाँ है? तो इसका आंसर होगा option number C, Kerala, Kerala समुद्र के तटीय बालू में। थोरियम जो है वो केरल समुद्र जो के तटीय बालू में मिलता है। नेक्स्ट है थर्टी सेवन क्वेश्चन नंबर, यह निम्नलिखित में से सतत विकास के लक्ष्यों के अनुरूप विशिष्ट लक्ष्यों की पहचान करें। तो इसके अकॉर्डिंग है ऑप्शन नंबर ए सही है, ए बी और ई। ए है उत्तरदायी खपत एवं उत्पादन, बी है भूजीवन और ई है असमानता में कमी। उत्तरदायी खपत एवं उत्पादन, भूजीवन और असमानता। नेक्स्ट है question number thirty eight. Question number thirty eight कहता है कथन और कारण। मानव स्वास्थ्य के लिए पेट्रोल वाहनों की तुलना में डीजल वाहनों के उत्सर्जन अधिक हानिकारक हैं। <coughs> तो ऐसा नहीं है। फिर कारण क्या है इसका? डीजल वाहनों में से हाइड्रोकार्बन तथा कार्बन मोनोऑक्साइड का उत्सर्जन अंतर्भूत रूप से काफी कम होता है, तो ये गलत है। नेक्स्ट है थर्टी नाइन, अभिकथन और कारण। ये है सौर तालाब ताप के रूप में सौर ऊर्जा का भंडारण करते हैं, सही है। फिर है सौर तालाब में निश्चित प्रवणता में लवणता सादृश्यता वाला जल मौजूद है, ये भी सही है, दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या करते हैं। नेक्स्ट है फोर्टी क्वेश्चन नंबर, आईपीसी के रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2014 में वैश्विक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में निम्नलिखित क्षेत्रों में किसका योगदान सबसे कम रहा? तो इसका आंसर होगा परिवहन का। नेक्स्ट है निम्नलिखित ब्रिक्स देशों का अनुसंधान पत्रों के प्रकाशन के संबंध में घटता हुआ सही क्रम क्या है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ये है चीन, उसके बाद भारत, फिर रूस, फिर साउथ अफ्रीका। ये भी क्रम बार बार आ ही रहा है कंटिन्यू। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42। 42 कहता है भारत सरकार के मानव संसाधन मंत्रालय का ई शोध सिंधु प्रयास क्षेत्रों और अनुसंधानकर्ताओं को उपलब्ध कराता है। तो इसका आंसर होगा option number B, e journals के द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन शैक्षणिक संस्थान संस्थान गंगा नदी के तट पर स्थित था? तो आंसर होगा इसका विक्रमशिला विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44, राष्ट्रीय कौशल योग्यता फ्रेमवर्क NSQF के अनुसार स्नातक बी वॉक डिग्री कार्यक्रम में कितने पाठ्यक्रम कार्य के क्रेडिट्स पूरा करना अपेक्षित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 180 क्रेडिट्स। नेक्स्ट है H M R D Bharat सरकार की योजना H R I A sorry A R I A A R I A का पूर्ण रूप है। फुल फॉर्म पूछिए। तो <clears throat> ये है option number A H M R D मतलब कि भारत सरकार ए आर आई ए का पूर्ण रूप Atal ranking of institutions of innovation achievement है। Atal ranking Atal ranking of institutions on invention achievement. ठीक है, अब आ, आ जाते हैं आपका कॉम्प्रिहेंशन पर। ये कॉम्प्रिहेंशन दिया हुआ है इंग्लिश में और ये हिंदी में कंप्लीट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसको, इसके अकॉर्डिंग ये क्वेश्चंस आप कर सकते हैं। इतना टाइम नहीं है, नहीं तो कॉम्प्रिहेंशंस के अलग-अलग से पैराग्राफ करा के तब कराएंगे, अगर आगे टाइम होगा तो। अभी तो एग्ज़ाम सर पे ही है। चलो ठीक है, इसको रखते हैं। अब जिन्होंने सब्सक्राइब किया है चैनल को, को उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया है प्लीज़ वो भी कर लेना। और इनकी फ़ोटोज़ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगी जिनको पिक्स चाहिए इस paper set की। Okay, thank you very much. जिनके काम की है वीडियो वो लाइक भी कर देना।